नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विशाल, आप सबका स्वागत है Stockbox के Business Standard Analysis वीडियो में। यहाँ पर हम डिस्कस करते हैं बिजनेस न्यूज़पेपर्स के कुछ बढ़िया आर्टिकल्स। अगर आपको इंटरेस्ट है बिजनेस न्यूज़पेपर्स में, फाइनेंशियल आर्टिकल्स में, तो इस चैनल को आप अभी सब्सक्राइब कर सकते हैं। शुरुआत करते हैं सबसे पहले आर्टिकल से। Bulls stage 13 trillion rupee recovery as worries over Modi 3.0 eases. Market में बहुत बड़ा क्रैश देखने को मिला। इंडिसेस ऑलमोस्ट 10% नीचे चले गए थे एक टाइम के लिए, जिस दिन इलेक्शन के रिजल्ट्स डिक्लेयर हुए। क्यों? क्योंकि stock market एक्सपेक्ट करता है मेजॉरिटी हो, जिस भी पार्टी की गवर्नमेंट हो उसमें मेजॉरिटी हो एटलीस्ट लोकसभा में। बट ऐसा नहीं देखा गया। जो भी रूलिंग पार्टी आई अभी उनके सीट्स आप देखेंगे थोड़े कम रह गए मेजॉरिटी से, और उन्हें एक कोलिशन बनाना पड़ रहा है, एक अलायंस बनाना पड़ रहा है, जिसके वजह से कई बार बहुत अच्छी इंपॉर्टेंट पॉलिसीज़ पास नहीं हो पाती हैं। Right, we do know that we have witnessed it since decades. So यहाँ पर मार्केट ने अच्छे से रिएक्ट नहीं किया, लेकिन आप देखें अगर इलेक्शन के अगले दिन ही बहुत बढ़िया रिकवरी हमें देखने को मिल रही है, करीब 13 ट्रिलियन रुपी की रिकवरी, क्योंकि मोदी 3.0 को लेकर जो चिंता थी वो अब कम हो चुकी है। तो बेंचमार्क इंडिसेस बुधवार को अपने आधे लॉसेस करीब करीब कवर कर चुके हैं, जितने लॉसेस इलेक्शन रिजल्ट्स के दिन हुए थे। और इक्विटी मार्केट्स को भी यहाँ काफ़ी फ़ायदा हुआ, शॉर्ट कवरिंग हुई, राइट। एंड सेंसेक्स में 736 पॉइंट्स का गेन था, 3.4% का। ये एक सिंगल डे बिगेस्ट गेन्स है सिंस 2021 फरवरी। और, अ, सेंसेक्स अगर आप देखें निफ्टी के बाद तो यहाँ भी करीब ढाई हज़ार पॉइंट की बढ़त थी। तो यहाँ पे 13.2 ट्रिलियन रुपी की रिकवरी करीब करीब हो चुकी है, जो नुकसान हुआ था इलेक्शन के रिजल्ट के दिन। एंड यहाँ पे 272 सीट्स का जो मार्क था, ऑफकोर्स बीजेपी वो क्रॉस नहीं कर पाई, जो रीज़न था बहुत बड़ा कि मार्केट में इतना बड़ा कैश आया। इंडिया विक्स, इंडिया विक्स बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं बता दूं इसका फुल फॉर्म है वॉलेटिलिटी इंडेक्स। वॉलेटिलिटी का मतलब क्या होता है? कोई चीज़ किस रेंज में ट्रेड कर रही है, कितने बड़े रेंज में। तो जितने बड़े रेंज में कोई स्टॉक चल रहा है, मान लीजिए 1 से 100 के बीच में चल रहा है तो बड़ा रेंज है, राइट। और कोई 1 से 2 के बीच में चल रहा है तो यहाँ वॉलेटिलिटी कम है। तो उसी तरीके से विक्स जो है ये करीब करीब 29.4% नीचे आया ट्यूसडे को 18.8, मतलब वॉलेटिलिटी कम हुई, मार्केट में डर जो था वो कम हो गया। फॉरेन इन्वेस्टर्स तो अभी जो है शेयर्स वो बेच ही रहे हैं, उन्होंने करीब साढ़े पाँच हज़ार करोड़ के शेयर्स बेचे हैं, जबकि डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस ने करीब साढ़े चार हज़ार करोड़ के शेयर्स को बाय कर लिया। तो मार्केट प्लेयर्स जो हैं इस चॉपिनेस को, अ, का जो ब्लेम है ये इलेक्शन रिजल्ट्स पे दे रहे हैं। इसके अलावा इन्होंने कहा कि वॉलेटिलिटी कम हो जाएगी अगर कोई दूसरे नेगेटिव सरप्राइजेस नहीं आते मोदी, जी से रिलेटेड कि वो प्राइम मिनिस्टर बनेंगे नहीं बनेंगे, इससे रिलेटेड। सो हमें ये देखना है कि आज पेपर की वीडियो बनाते टाइम भी मैं देख रहा हूँ कि आज मार्केट में अच्छी रिकवरी आई है। पीएसयू स्टॉक्स जहाँ बहुत बड़ी गिरावट थी वो उतनी ही तेज़ी से अब रिकवर भी कर रहे हैं, तो बहुत अच्छी खबर है ये निवेशकों के लिए। और इससे एक सबक भी मिलता है कि मार्केट में लोग उसी टाइम जब मार्केट बढ़ रही होती है तो उस टाइम लोग एंटर करने लग जाते हैं, मार्केट में पैसा लगाने लग जाते हैं। लेकिन जब मार्केट नीचे आ जाता है, जब हर चीज़ बहुत सस्ते दाम पे मिल, मिल रही होती है, तो कहता है अब मैं यहाँ नहीं खरीदूंगा। तो लोगों के रियलिटी में थोड़े अलग परसेप्शन होते हैं। stock market में आती लोगों के परसेप्शन थोड़े गलत हो जाते हैं। जब स्टॉक सस्ते मिल रहे हो आपको तभी लेना है, तो जब सेलिंग होती है दस दस परसेंट मार्केट नीचे है, स्टॉक बीस बीस परसेंट नीचे है, हर इंसान लेने से उसे मना कर देता है डर के मारे। और अगर वही बीस परसेंट आज ऊपर है तो वहाँ वो खरीदने से नहीं डरता, जो कि सही चीज़ नहीं है एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए भी और एक शॉर्ट टर्म ट्रेडर के लिए भी हमेशा। अब आते हैं कुछ इन ब्रीफ आर्टिकल्स पढ़ने के लिए। And third time lucky Boeing launches Starliner capsule. तीसरी बार इस मंथ में बोइंग, दुनिया की सबसे बड़ी एयरलाइंस बनाने, एयरक्राफ्ट बनाने वाली कंपनी, वो ट्राई करेगी अपने लॉन्ग डिलेड स्पेस टैक्सी को लॉन्च करने के लिए, जहां पे उसका सबसे पहला ह्यूमन क्रू होगा नासा के लिए। तो यहाँ पे कई सारी डिलेज हुई हैं टेक्निकल इश्यूज़ की वजह से, एंड दो लॉन्च अटेम्प्ट्स को तो कॉल ऑफ कर दिया गया, कहा गया कि नहीं नहीं अभी नहीं, इसमें टेक्निकल एरर्स हैं, हमें और इम्प्रूवमेंट करने की ज़रूरत है। तो दो वेटरन नासा फ्लायर्स हैं, एक तो सुनी विलियम्स, सुनीता विलियम्स हम जानते हैं जिन्हें, और एक Barry Butch, Butch Wilmore, and they are going to take off inside Boeing's space aircraft. So ये स्पेस एयरक्राफ्ट में ये दोनों अभी टेक ऑफ करने वाले हैं फ्रॉम केप कैनावेरल फ्लोरिडा से। एंड uh, ये जो इनकी राइड है स्पेस में, ये एक एटलस फाइव रॉकेट है, इसे यूनाइटेड लॉन्च अलायंस के द्वारा बनाया गया है एंड ये I S S international space station को विजिट करने वाला है। तो जो मिशन है, ठीक है, ये एक की फ्लाइट टेस्ट है नासा के लिए, प्रूव करने के लिए कि स्टार लाइनर सेफली ट्रांसपोर्ट कर सकता है हमारे एस्ट्रोनॉट को धरती से इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पर। लेकिन यहाँ पे कई सारे टेक्निकल ग्लिचेस की वजह से और सेटबैक्स की वजह से इसमें बहुत लंबा डिले आ चुका है। एंड मैं आपको बता दूं, सात साल तो लगे ही हैं, साथ में 1.5 बिलियन डॉलर्स का कॉस्ट ओवर रन भी हुआ है। आप कंपेयर कीजिए इसे आप I S R O से, ठीक है, कि कितने सस्ते में हम ये चीज़ें अभी कर पा रहे हैं। ऑफकोर्स देखिए, बिल्कुल लॉजिकल भी नहीं होगा, ठीक है, कोई भी काम आप यूएस में कर रहे हैं तो वो ऑलरेडी एक्सपेंसिव होगा इंडिया में करने से, right, because compare the salaries and perks जो वहाँ के साइंटिस्ट एंड एम्प्लॉयज़ को मिल रही है, एंड कंपेयर it with वो चीज़ें जो I S R O में मिल रहा है, राइट। प्लस उनका बजट वैसे भी बड़ा इसलिए होता है, right, because they are the world's biggest economy and we still have to grow a lot. They are already developed, we are still developing, so should not compare ऐसे, but yes we are doing remarkable when it comes to cost. जो हमारा कॉस्ट है, जिस कॉस्ट पे हम लोग सैटेलाइट्स को लॉन्च करते हैं, और हमें ये देखना है कि अभी हम ह्यूमन फ्लाइट जो है वो किस कॉस्ट पे कर पाते हैं।
FTC, Meta withheld details on Insta WhatsApp deals. Meta platforms, Meta एक पेरेंट कंपनी है जो ओन करती है फेसबुक को, इंस्टाग्राम को, व्हाट्सएप को। तो इन्होंने इंफॉर्मेशन को छुपाया है फेडरल रेगुलेटर्स से। ये कहना है एक ओरिजिनल रिव्यू के द्वारा, ओरिजिनल रिव्यू के दौरान of Instagram and WhatsApp acquisition. तो यूएस में फेडरल ट्रेड कमीशन है, इन्होंने कोर्ट फाइलिंग में कहा, जहाँ पे एक लॉ सूट किया जा रहा है कि इस मेटा ग्रुप को ना अब ब्रेक डाउन कर देना चाहिए। ये बहुत पावरफुल हो गए हैं, फेसबुक भी ये लेके बैठे हुए हैं, इंस्टाग्राम भी इनके पास है, व्हाट्सएप भी इनके पास है। तो जो इन्फॉर्मेशन मेटा के पास था उनके फाइल्स में, वो उन्होंने हमें प्रोवाइड नहीं किया ओरिजिनल रिव्यू के दौरान, उनका ये कहना है। और एक लिमिटेड रिव्यू ही यहाँ पर हो पाया। तो इनका ये भी कहना है कि इस बड़े ग्रुप को अब ब्रेक डाउन कर देना चाहिए, अलग-अलग टुकड़ों में बांट देना चाहिए। NBA near 76 billion dollars rights deal with NBC, ESPN and Amazon. National Basketball Association, आप जानते हैं जैसे इंडिया में आईपीएल का क्रेज़ है, यूएस में आप देखेंगे इंटरनेशनल स्पोर्ट्स बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन उनके अपने नेशनल स्पोर्ट्स बहुत फेमस हैं और बहुत ही बड़े हैं। जैसे कि एनबीए, आप स-, कई लोगों ने सुना होगा, बेसबॉल वहाँ फेमस है, रग्बी फेमस है। तो इन सारे गेम्स में, अ, बेसिकली ये आईपीएल का फॉर्मेट फॉलो करते हैं, जहाँ पे अलग-अलग स्टेट्स, अलग-अलग टीम्स हैं जो एक दूसरे से कम्पीट करती हैं। एंड आप वैल्यूएशन देखिए, 76 बिलियन डॉलर्स का रेवेन्यू ये जनरेट करेंगे ओवर 11 इयर्स, राइट। एंड यहाँ पे आईपीएल से अगर आप कंपेयर करें तो आपको पता लगता है कि अभी तो हम सिर्फ टिप ऑफ द आइसबर्ग को ही कैच कर पाए हैं। जो पोटेंशियल है वो यूएस से पता लगता है कि वहाँ के गेम्स की जो वैल्यूएशन है, लीग्स की, जो टीम्स की वैल्यूएशन है, वो यहाँ से कई ज़्यादा है एंड बहुत बड़ा अभी पोटेंशियल है जो हम आगे ग्रो कर सकते हैं। Intel to sell 49% of Irish venture to Apollo for 11 billion dollars. Intel आप सब जानते हैं चिप मेकिंग कंपनी है। एक्चुअली सबसे पहली कंपनी जो चिप बनाती थी और जिनका हमें नाम पता था वो इंटेल ही थी, राइट, जो प्रोसेसर्स बना रही थी हमारे लिए। और आज भी अगर आप देखें इंटेल के प्रोसेसर्स काफ़ी ज़्यादा चलते हैं, लेकिन यहाँ पे कुछ कंपनीज आई जिन्होंने इसे बहुत ज़्यादा पीछे छोड़ दिया, जैसे कि एनवीडिया। आज एनवीडिया के आप चिप्स देखिए कितने ज़्यादा पावरफुल हैं, कितना इनोवेशन रहा है एंड किस तरीके से डोमिनेंट है पूरे मार्केट में। तो इंटेल ने अग्री किया कि वो स्टेक सेल करेंगे एक वेंचर में जो कंट्रोल करता है plant in Ireland to Apollo Global Management. 11 billion dollar की डील है, अपोलो ग्लोबल मैनेजमेंट को ये बेचने वाले हैं। और यहाँ पे कर क्या रहे हैं, ये एक्सटर्नल फंडिंग लेके आ रहे हैं, ये बेच कर ये फंडिंग इकट्ठा कर रहे हैं ताकि एक्सपेंशन कर पाए अपने फैक्ट्री नेटवर्क का। तो इस डील में investment firm Apollo Global Management एक इन्वेस्टमेंट फर्म है जो 49% स्टेक लेगा जॉइंट वेंचर का, जो, अ, ऑपरेट करता है इंटेल्स फैब 34 चिप मेकर का एक कहना है ट्यूसडे को। सो चिप मेकिंग मेकर्स में भी कंपटीशन बहुत ज़्यादा इंटेंस हो गया है अगर आप देखें, और कंपटीशन में इन्वॉल्व हो गई है सर गवर्नमेंट्स। इंडिया में ही आप देखिए गवर्नमेंट स्पेशल पॉलिसीज़ ला रही है कि सेमीकंडक्टर यहाँ बनाओ। चाइना में ये और ज़्यादा अग्रेसिव है, चाइना और यूएस में पॉलिसीज़ इतनी अग्रेसिव है, आप देखेंगे कितनी सब्सिडीज़ मिल रही है, कितने रिस्ट्रिक्शंस हो गए हैं कि ये टेक्नोलॉजी किसी भी तरीके से हमारी कंट्री से बाहर जानी नहीं चाहिए। सारी कंट्रीज़ का गोल ये है, ठीक है। तो चाइना यहाँ पे कोशिश में लगा है कि बहुत ही अच्छी क्वालिटी की जो ग्लोबल क्वालिटी है उस क्वालिटी की चिप्स वो खुद से बना पाए, खुद से रिसर्च डेवलपमेंट करे। और उसी तरीके से यूएस यहाँ पे जो लीड कर रहा है चिप मेकिंग में, यहाँ पे चाहता है कि उस टेक्नोलॉजी को ग्रो तो करे ही, साथ में अपने पास ही रखे, कहीं बाहर लीक ना हो। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।